नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS News Live पर खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर विवाह समारों का इंडियत ने बजाया बैंड पाइप लिप होने से यूवक की मोद्स शराप के नशे में कुए में गिरकर मोद्स आईए देखते हैं खबरे आप विस्तार से विवाह समारों का इंडियस ने बजाया बैंड कोरुना से निपटने के लिए राज्य सरकार के निर्देशों के अनुसार कार्यक्रमों पर कड़ी पाबन दिया लगाई गई हैं हाला कि अंतिमियात्रा में 20 लोगों के शामिल होने तता कुछ पूर्वन निर्दारित कार्यक्रम होने के कारण विवाह समारों में 25 लोगों की उपस्तीती को छूट प्रदान की गई थी यहां तक की कार्यक्रम के आयोजन केवल 2 घंटे के लिए होने तता तमाम शर्तों का उलंगन किये जाने पर 50,000 रुपे का जुर्माना लगाने के आदेश जारी किये गए थे बुदवार को इन आदेशों का उलंगन करना उस समय एक परिवार को मेगा पड़ गया जब दस्ते ने देर रात तक चर रहे विवाह समारों में भनक लगते ही यहां दस्तक दी सतरंजी पुरा जोन स्तीट लालगंज परिसर के सुदर्शन नगर में हर भजन सिन्ह समुद्रे के यहां विवा समारों में भीड होने की खबर दस्ते को मिली दस्ते ने पोचकर वास्तविक्ता का जाय जा लिया जहानियमों का उलंगन देख परिवार पर 50,000 रुपी का ज मैयूर बुद्वार की सुबह दस बच कर 30 मिनिट के दोरान अपनी फ्रेंड के साथ बाइक पर गंगाबाई घाट से पाड़ी की ओर जा रहा था शास्त्री चोग पर उसका बाइक से नियंदरन चुट गया बाइक स्लीप हो गई और दोनों गिर गए मैयूर बुरी तरह ज दोटे भाई वयभौ की शिकायत पर आकस्मिक मोंत का मामला दर्च कर जाच आरंब की है तो वही तीसरों शराब के नशे में कुवे में गिर गया डूबने से उसकी मोंत हो गये मुरुतक पार्वतिनगर निवासी नितिन नारायन बिने कर बताया गया उसे शराब की लट थ गुर्वार की सुभह 7 बचकर 30 मिट के दोरान वह घर के समिप स्तीत कुवे की दिवार पर बेट गया। अब आप उमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर M&A सिंदी लिके और एप डाउनलोड करें साथी साथ आप उमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक ट्विटर हाइक इंस्टाग्राम पर भी अन्ने बाट